हेलो एवरीवन, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो आज इस वीडियो में हम आपका जो सब्जेक्ट है vac का ethics and culture, इसका unit 1 का टॉपिक करेंगे। तो unit 1 में जो आपका टॉपिक है वो है getting to know each other, मतलब कि एक दूसरे को जानने के तरीके। तो आइए स्टार्ट करते हैं। बिफोर स्टार्टिंग, अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि हमारी हर वीडियो की अपडेट आपको टाइम से मिलती रहे। तो चलिए जानते हैं। तो unit 1 में आपको जानना है कि कैसे हम एक दूसरे को जान सकते हैं, कैसे किसी से बात करके हम उसके बारे में जान सकते हैं। तो, तो आइए जानते हैं। सबसे पहले तो अगर आप किसी के बारे में जानना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, खुलकर बातचीत करें। खुलकर बातचीत यानी कि ईमानदारी से बातचीत करें। बातचीत में अपने विचार, भावनाएं तथा अनुभव साझा करें। दूसरा तरीका है सक्रिय सुनवाई यानी कि एक्टिव लिसनिंग। हमें ना सिर्फ बोलना है बल्कि हमको सुनना भी है कि सामने वाला क्या बोलना चाहता है, सामने वाले के क्या विचार है किसी विषय को लेकर। ठीक है, सामने वाले की बातें ध्यान से सुनें तथा समझने की कोशिश करें। उनके दृष्टिकोण तथा भावनाओं को समझने के लिए सक्रिय रूप से सुनना ज़रूरी है। ठीक है, थर्ड है सामान्य रुचियां तथा अनुभव। आप ये जानें कि जो व्यक्ति है उसकी कौन सी ऐसी रुचियां हैं जो आपसे मिलती जुलती हैं। ठीक है, तथा व्यक्ति के अनुभवों को जानने की कोशिश करें। इससे आप अच्छे से समझ पाएंगे उस व्यक्ति के बारे में। नेक्स्ट है सवाल पूछें। आप कई तरीके के सवाल पूछ सकते हैं, जैसे ओपन एंडेड क्वेश्चन या क्लोज एंडेड क्वेश्चन। ठीक है, ओपन एंडेड क्वेश्चन वो होते हैं जिसमें हमको विस्तार से बताने की ज़रूरत होती है, एंड क्लोज एंडेड क्वेश्चन वो होते हैं जिसमें हाँ या ना में उत्तर आपको मिल जाता है। ठीक है, तो आप अगर किसी के बारे में जानना चाहते हैं तो ओपन एंडेड क्वेश्चन पूछें, जैसे उनका पसंदीदा गाना कौन सा है या उनका पसंदीदा विषय कौन सा है पढ़ने के लिए। ठीक है, इसके अलावा एक दूसरे से सवाल पूछें ताकि आप उनके विचार, प्राथमिकता तथा जीवन के बारे में अधिक जान सकें। इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट है सांस्कृतिक तथा व्यक्तिगत पृष्ठभूमि को समझें कि सामने वाले की सांस्कृतिक तथा व्यक्तिगत पृष्ठभूमि क्या है, उनकी आदतें तथा उनके दृष्टिकोण क्या है। इसके अलावा समय बिताएं, इससे आपको पता चलेगा कि सामने वाला जो व्यक्ति है उनको कौन सी गतिविधियों में शामिल होना पसंद है। ठीक है, इसके अलावा नेक्स्ट है संवेदनशीलता। संवेदनशीलता तथा सम्मान, एक दूसरे के दृष्टिकोण तथा भावनाओं के प्रति संवेदनशील तथा सम्मानजनक रहे, इससे विश्वास तथा समझ को बढ़ावा मिलता है। नेक्स्ट है धैर्य रखें। एक दूसरे को जानने में समय लगता है तो इसलिए आपको धैर्य रखना है। तो ये कुछ तरीके थे जिससे आप किसी के बारे में जान सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए। Thank you.